नमस्कार दोस्तों, मैं प्रतीक आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं ibizz TECHNOLOGIES के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ओवरव्यू ऑफ magicbox. इसके अंदर जो है जो myviewboard सॉफ्टवेयर है इसके अंदर आपको एक magicbox मिलता है, you can say जादू का पिटारा, क्योंकि जो मोस्टली जो टूल्स हैं वो आपको सारे इसके अंदर मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले हम अपना राइटिंग सॉफ्टवेयर ओपन कर लेते हैं। ओके, ये जो magicbox है वो आपका ये वाला बॉक्स होता है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक कार्टून सा बना हुआ है। आप इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर जो है कई सारे टूल्स मिल जाएंगे। अब ये जो magicbox है इसको magicbox क्यों बोला जाता है, इसके कई सारे रीज़न है, क्योंकि इसके अंदर कई सारे टूल्स हैं जो आपकी स्टडी के अंदर हेल्प करते हैं। सबसे पहला इसके अंदर जो आइकन आपको मिलता है वो आपका मिलता है इंटरनल स्टोरेज का, कि जो भी आपकी डिवाइस की इंटरनल स्टोरेज है वो आपको यहाँ पर शो हो जाती है। उसके अंदर से आप अपना कोई भी कंटेंट, कोई भी डाटा इसके ऊपर आप इंपोर्ट कर सकते हो। ओके, सेकंड इसके अंदर आपकी वन ड्राइव जो हमने लास्ट वीडियोस के अंदर अटैच भी करी थी वो आपको यहाँ पर शो हो जाती है। अगर आपकी वन ड्राइव या गूगल ड्राइव के ऊपर अगर कोई भी डाटा है तो आप डायरेक्ट वहाँ से भी अपना जो कंटेंट है इसके ऊपर इंपोर्ट कर सकते हो। नेक्स्ट, अगर आपने कोई भी पेन ड्राइव इसके साथ में कनेक्ट की हुई है तो आपको यहाँ पर पेन ड्राइव का ऑप्शन भी मिल जाता है। जनरली क्या होता है ना कि आपके पेन ड्राइव में कोई डाटा है उसको हमने पैनल से कनेक्ट कर दिया, तो फिर हम फाइल मैनेजर में जाएंगे, वहाँ से पैनल मतलब पेन ड्राइव को ओपन करेंगे, फिर हमारे डाटा को सर्च करेंगे, तो काफ़ी लेंथी प्रोसेस हो जाता है कि आप व्हाइट बोर्ड से बाहर जाओ, फिर वापस अंदर आओ, फिर इंपोर्ट करो। बट यहाँ पर आपको सारी चीज़ें एक ही जगह मिल जाएंगी। आपका जो पेन ड्राइव वाला जो ऑप्शन है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। नेक्स्ट, इसके अंदर स्टिकी नोट्स, अगर आप इसको यूज़ में लेना चाहते हो तो आप इसको भी यूज़ में ले सकते हो। ओके, मैथ के जो टूल्स हैं वो आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट कैमरा इसके साथ में अटैच किया हुआ है तो वो भी आपको यहाँ पर शो हो जाता है। अभी फिलहाल में मैंने कोई डॉक्यूमेंट कैमरा इसके साथ में अटैच नहीं किया है, that's why open नहीं होगा। एक इसके अंदर जो है आपको myviewboard ओरिजिनल्स, viewsonic का खुद का ये कंटेंट होता है वो आपको इसके अंदर मिल जाता है। ये किस तरीके से वर्क करता है ये हम नेक्स्ट टॉपिक के अंदर डिस्कस करेंगे। ओके, सेकंड इसके अंदर जो आपको ऑप्शंस मिलते हैं वो इसके अंदर मिलता है आपको इनबिल्ट ब्राउज़र का ऑप्शन मिल जाता है। viewsonic की सबसे एक अच्छी चीज़ ये है कि viewsonic के गूगल और माइक्रोसॉफ्ट एजुकेशन पार्टनर है, that's why इसके अंदर कई सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। इनके ऊपर भी हम डिस्कशंस करेंगे। इसके अलावा आपको इनबिल्ट यूट्यूब भी इसके अंदर मिल जाता है। अब ये यूट्यूब किस तरीके से वर्क करता है वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। ओके, एंड इसकी क्या स्पेशलिटी है वो भी हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इमेज सर्च का, let's suppose अगर आपको कोई भी इमेजेस अगर गूगल से सर्च करनी हो तो आपको गूगल पे जाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आपको गूगल इमेजेस का ऑप्शन मिल जाता है डायरेक्ट ही। आप कोई भी कंटेंट सर्च करोगे वो इमेजेस के अंदर ही सर्च होगा। ओके, और अगर आपको राइटिंग सॉफ्टवेयर के ऊपर इंपोर्ट करना है तो उसका भी काफ़ी ईजी प्रोसेस है, आप उसके अंदर कर सकते हो। एक इसके अंदर आपको थ्रो का ऑप्शन मिल जाता है, थ्रो किस तरीके से वर्क करता है वो भी हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर समझेंगे। एक इसके अंदर पॉप क्विज का, जैसे आप बच्चों के साथ में कई बार क्विज वगैरह ऑर्गेनाइज करते हो तो उनके आंसर्स किस तरीके से कलेक्ट करने हैं एंड आपको जो क्वेश्चन है वो बच्चों को किस तरीके से डिलीवर होगा, वो सारी चीज़ें भी हम देखेंगे। तो ये पूरा जो था वो इसके magicbox के बारे में था। ओके, तो ये सारे फीचर्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हमें जो हमारा डाटा है वो इसके ऊपर इंपोर्ट करना है। अगर आपके पास में कोई PDF है उसके थ्रू कैसे पढ़ाना है, अगर कोई वीडियोज़ है तो उसके थ्रू कैसे एक्सप्लेन करना है, आपके पास में इमेजेस है तो उसके थ्रू कैसे एक्सप्लेन करना है। क्योंकि जनरली क्या होता है ना, आपने देखा होगा आजकल ट्रेंड चल रहा है स्प्लिट स्क्रीन का, बट viewsonic के अंदर आपको स्प्लिट स्क्रीन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसके अंदर एडवांस ऑप्शंस आपको मिलते हैं। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगेन आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए, और मिलते हैं। Thank you.